काको फेरेगी पाखी के प्लान के ओपर पानी रह जाएगे सारे अर्मान धरे स्टापलस की शूग गुम है किसी के प्यार में की कहानी में नाई नाई ट्वेस्ट अन टॉंस देखने को मिल रहे हैं जहां चार-चार जिन्दगियां उलज़न में पड़ी हुई है लेकिन इस बीच में पाकी को कोई भी फरक नहीं पड़ रहा है कि उसकी हरकतों की वज़े से समराट और सही की जिन्दगी के ओपर क्या असर पड़ेगा तो वहीं अब विराट से बात करने के लिए पाकी ने एक बहुत अच्छा बहाना लगा कर अब विराट को मना लिया है कि वो कभी भी विराट से खुले दिल से ठीक से बात नहीं कर पाती है क्योंकि घर का कोई न कोई उसी वक्त आ जाता है और पाकी की बात अधूरी रह जाती है तो वही अब पाकी ने बना लिया है प्लान के वो विराट के साथ बाहर कहीं काफी शॉप में अब चार बजे मिलने वाली है लेकिन पीछे से अब ये सारी बाते सई सुन लेगी लेगिन आपको बता दें कि अब सई पाकी और विराट के बीच की कबाब की हड़ी नहीं बनेगी बलकि कोई और है अब पाकी के प्लान के उपर पानी फेरता हो नजराने वाला है और वो कोई और नहीं बलकि अब प्यारी मामी होने वाली है यानि की पाकी की बड़ी मामी काकू और अब काकू अब पाकी को घर के काम में ऐसा फंसाएगी और ऐसा चक्कर चलाएगी कि अब पाकी विराट से मिलने जाने के लिए अब कैफे में लेट हो जाएगी और वो से मिल ही नहीं पाएगी तो क्या हूने वाला अब शो की आगे की कहानी में जानने के दिए भी सब्सक्राइब कर लीजिए हमाँ चैनल लाइक के टिस वड़े को कमेंट से टिव्यो जरू बतार साथ चैनल की नोटिफेकेशन आन करना भी बिल्कुल भी न भूलें